जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल KNOWLEDGEGRANTH में। दोस्तों, फिर से MPPSC ने एक स्टेटमेंट दिया है। अब इस स्टेटमेंट की सच्चाई क्या है वो किसी को नहीं पता, क्योंकि कोर्ट के जो वर्डिक्ट आ रहे हैं, कोर्ट के साइड से जो आ, स्टेटमेंट्स आ रहे हैं उसके हिसाब से तो MPPSC result घोषित अभी नहीं कर सकता। बट अभी ही राजेश मेहरा जी ने कल ही ये स्टेटमेंट दे दिया है कि mppsc 2019 का result और 2021 का नोटिफिकेशन इसी मंथ आएगा और 2020 का जो result है वो भी, वो भी 15 दिन के अंदर आ जाएगा। तो आ, इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो जाकर उसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे आने वाले सारे वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। इसके अलावा अगर आप MPPSC, MP के किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको इस चैनल पे बेहतरीन वीडियो देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, अब क्या MPPSC ने फिर से एक पासा फेंका है लोगों को बहलाने का, एस्पिरेंट को बहलाने का, जिससे उनको परेशान ना किया जाए, क्योंकि अभी से न्यूज़पेपर ने छापना स्टार्ट कर दिया है कि ये साल हो, हो सकता है कि जीरो ईयर घोषित हो जाए। तो हमें जो लगता है कि 2021 का विज्ञापन तो आ सकता है, उसमें कोई डाउट नहीं है, बट 2019 के result में थोड़ा सा डाउट है दोस्तों। मेरा ये पर्सनल एस्पेक्ट है, हो सकता है result घोषित कर दिया जाए, जब मुझे ये लग रहा है कि थोड़ा सा मुश्किल है। 2020 के result को घोषित किया जा सकता है, बट 2019 का result थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। बट अभी अगर ये आज के न्यूज़पेपर की कटिंग है, इसमें आप देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ है कि अब रिवाइज कैलेंडर को रिवाइज नहीं करेंगे, जो तय किया है उसी पे चल रहा है काम, और मुख्य परीक्षा 2019 का result भी आ जाएगा इसी माह। या तो ये शायद आंदोलन जो स्थगित करने का विचार किया जा रहा था उसके ऊपर 2020 का लोगों ने क्या आंदोलन स्टार्ट करने के लिए बोल दिया था, उसी टाइम से स्टेटमेंट आ रहे हैं। तो क्या इन सब चीज़ को रोकने, इलेक्शन टाइम पे इन सब चीज़ों को रोकने के लिए, या तो फिर गवर्नमेंट के प्रेशर से ये स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं, इसका किसी को पता नहीं है। बट जो मुझे लग रहा है, मेरा पर्सनल व्यू जो है ये है कि 2021 का विज्ञापन बिल्कुल आ जाएगा इसी महीना, 2021 प्री का result भी बिल्कुल आ जाएगा, बट 2019 के result में थोड़ा टाइम लग सकता है। आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए आपको क्या लगता है, और आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you so much, God bless you all. Subscribe करें दोस्तों, thank you.